दिल्ली में कोरोना के मरीजों की बढ़ती संख्या को देखते हुए प्लाज्मा की बढ़ती मांग के मद्देनजर आईएलबीएस संस्थान के बाद अब लोकनायक अस्पताल में 14 जुलाई मंगलवार को प्लाज्मा बैंक की शुरुआत हो गई। दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल व उप मुख्यमंत्री मनीष शिशोदिया ने लोकनायक अस्पताल में 14 जुलाई मंगलवार को प्लाज्मा बैंक का उद्घाटन किया। लोकनायक अस्पताल सबसे बड़ा कोविड अस्पताल है, इसलिए इस अस्पताल में भी प्लाज्मा बैंक तैयार किया गया है। मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल ने कहा कि कोरोना मरीजों के इलाज में प्लाज्मा थेरेपी काफी कामयाब साबित हो रही है। आने वाले समय में और अस्पतालों में भी प्लाज्मा बैंक बनाने की योजना पर काम चल रहा है और कहा कि संक्रमण से उबरने की दर बढ़ना और संक्रमण दर कम होना दिल्ली के लिए बड़ी राहत की बात है। मरीजों को हर प्रकार की सहायता मिल सके, इसके लिए सरकार लगन से काम कर रही है।
यहाँ पे LNJP हॉस्पिटल में डॉक्टर सुरेश और उनकी पूरी टीम ने दिल्ली का दूसरा प्लाज्मा बैंक शुरू किया है। दिल्ली पहला राज्य था जहाँ पे देश का पहला प्लाज्मा बैंक शुरू हुआ था आईएलबीएस में, और अभी कुछ दिन के अंदर ही दूसरा प्लाज्मा बैंक शुरू हुआ है। जब तक वैक्सीन नहीं आ जाती तब तक प्लाज्मा एक मददगार साबित होता है लोगों की जान बचाने के लिए।
अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। अगर आप Facebook पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें।